नमस्कार दोस्तों, अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ lazypay card RBL bank का जो क्रेडिट कार्ड आपको मिल जाता है वो कैसे आपको अप्लाई करना है उसकी वीडियो ऑलरेडी मैंने आपको बना रखी है, आप जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो ये मुझे पच्चीस हज़ार क्रेडिट लिमिट के साथ ये मिल चुका है और इस तरह से कुछ ये रहता है। यहाँ पे आपका आ, मैंने इसमें बिजनेस सेल्फ एम्प्लॉयड करके डाला था, तो यहाँ पे आपका रजिस्टर्ड एड्रेस और यहाँ पे आपको ऑफिस का एड्रेस आपको देखने को मिल जाता है। इस तरह से कुछ बॉक्स रहता है, इस तरह से ये पैकिंग रहती है। इसको आपको निकालना है और उसके बाद इसको खोल लेना है। हालांकि एक बार मैं ऑलरेडी इसको खोल चुका हूँ क्योंकि अंदर जो कार्ड है उसमें लगाना होता है टेप, जिसमें जो नंबर वगैरह होता है, इस वजह से। उसके बाद इसको आप खोल लेंगे तो कुछ ये इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। एक और अंदर बॉक्स, ये आप देख रहे हैं लेज़ी पे और आरबीएल बैंक का जो टाई अप हुआ है नया वाला उसका है। तो इसको आपको करना है ओपन, करते ही आपको ये कार्ड जो है देखने को मिल जाएगा कुछ इस प्रकार से। कार्ड के बारे में अभी करते हैं बात, उससे पहले यहाँ पे देखिए welcome to world of rewards, इस तरह से करके आपको यहाँ पे welcome kit, इसको भी इसको welcome kit भी आप कह सकते हैं। बात करें यहाँ पर रिवार्ड्स की, तो यहाँ पे one percent cashback all purchase पे आपको मिलने वाला है। इंजॉय इजी ईएमआई आप कर सकते हैं, free spending on the bigger thing in life. तो यानी कि जो आपकी ईएमआई है जो आप स्पेंड करेंगे वो आप ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं। ग्लोबल सिटीजन भी यहाँ पे लिखा हुआ है, swipe your card anywhere in the world only online and offline. तो वर्ल्ड में भी आप इसको, यानी कि इंडिया से बाहर आप जाते हैं तो वहाँ पर भी यूज़ कर पाएंगे, इस तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पे भी लिखा हुआ है not applicable on rent payment, insurance payment, ATM cash withdrawal और फ्यूल ट्रांजेक्शन्स पे ये अप्लीकेबल नहीं होगा जो यहाँ पे आप देख रहे हैं। अबाउट your card, यहाँ पे बारकोड है, इसके पीछे एक अकाउंट नंबर है, ये आपका कार्ड नंबर मिल जाता है, आपकी क्रेडिट लिमिट कितनी है वो यहाँ पे देखने को मिल जाती है। कैश लिमिट यहाँ पे दी हुई है सात हज़ार। तो मैं इससे कैश विड्रॉल भी करके देखूँगा या फिर पहले कस्टमर केयर से बात करूँगा कि कितना इसमें जो चार्जेस है वो कैश विड्रॉल पे लगेगा, तभी उसके बाद मैं शायद विड्रॉल करूँगा। तो इसको आप निकाल सकते हैं, यहाँ से निकाल लेंगे। इसके पीछे स्कैन आप इसको कर सकते हैं फीचर और बेनिफिट के लिए क्यूआर कोड स्कैन करके आप जान पाएंगे, और टर्म एंड कंडीशन के लिए भी स्कैन क्यूआर कोड आपको यहाँ पे करना है। बात करें इसके बैक साइड की, तो बैक साइड में आपको नेक्स्ट क्या करना है, एनेबल ऑनलाइन ट्रांजेक्शन आपको करना है, मैनेज कार्ड में जा करके कंट्रोल करके, वो आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा। ये वीडियो सिर्फ अनबॉक्सिंग के लिए है, तो कैसे पिन बनाना है वो सब आपको अगली वीडियो में देखने को मिलेगा। यहाँ पर रीसेट कार्ड पिन भी आप कर सकते हैं, swipe and get one percent cashback, first transaction start earning exclusive rewards, और welcome benefit आपको two fifty cashback on making spend within thirty days के अंदर आप करते हैं तो टू फिफ्टी का कैशबैक आपको मिलने वाला है, देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं कार्ड की, जो कि यहाँ पर आपने स्टार्टिंग में ही देखा होगा, ये रहा। तो ये कार्ड की हम बात कर लेते हैं।
इसको हम निकाल लेते हैं और ये कार्ड जो है आपको मिल जाता है इस तरह से और कुछ इस प्रकार से दिखता है। मास्टर कार्ड आपको मिलता है आरबीएल बैंक का लेज़ी पे के साथ जो टाई अप है। पहले वाला आपने कार्ड जो देखा होगा इनका, वो भी कुछ इस प्रकार से ही था। और कार्ड की क्वालिटी की बात करूं तो हल्का सा थोड़ा मुझे कमज़ोर लग रहा है, और फ्लेक्सिबल है थोड़ा। चिप कार्ड है और टैप एंड पे का और यहाँ पे मैंने नहीं देखा है इसमें, सॉरी पीछे साइड है, बैक साइड में है ये। यहाँ पे आपका नंबर होता है, सीवीवी नंबर, एक्सपायरी, और यहाँ पे लेज़ी पे की ब्रांडिंग और ये ब्लैक पट्टी आपको देखने को मिल जाती है। आपको अगर आ, कोई दिक्कत परेशानी होती है तो यहाँ पे लिखा भी है क्वेश्चंस रीच आउट, इस नंबर पे आप जा सकते हैं। Not valid for payment foreign exchange in Nepal and Bhutan. तो नेपाल एंड भूटान में पेमेंट जो है फॉरेन एक्सचेंज में शायद वैलिड नहीं है अगर आप इससे करते हैं तो। तो ये है कार्ड आपको जो देखने को मिल जाता है आरबीएल बैंक का लेज़ी पे कार्ड। कैसा लगा आपको कमेंट करके बताना और अगले वीडियो में मिलते हैं कैसे एक्टिवेट करना है, कैसे इस कार्ड को चालू करना है, कैसे आप इसको यूज कर पाएंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।